हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvi ki rasoi में। तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं नानखटाई, वो भी कढ़ाई में, बिल्कुल बेकरी स्टाइल, बहुत ही आसानी से बनेगी दोस्तों और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके लिए कुछ सामान ले लिया, आपको दिखा देते हैं। तो ये मैंने एक कटोरी मैदा ले लिया है, आधी कटोरी बेसन ले लिया है मैंने और आधी कटोरी मैंने पिसी हुई चीनी ले ली है। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी ना हो तो आप मिक्सी में चला के पीस लेना। और आधी कटोरी मैंने देसी घी ले लिया है। तो सबसे पहले हम इसे रखेंगे साइड में और इसके लिए मैंने इस तरह से बर्तन ले लिया है एक। और अब हम इसमें घी को ट्रांसफ़र करेंगे। घी बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, तो इस तरह से हम इसे पलट लेंगे। और अब हम इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल देंगे इस तरीके से। और अब हम इसे विस्कर की सहायता से अच्छी तरह से फेंट लेंगे। इसे बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना है दोस्तों, फेंटते फेंटते, ताकि ये इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल क्रीमी सा हो जाए, बिल्कुल फ्लम्बी सा। हमें इसे लगातार इसी तरह से फेंटते रहना है। हमें इसे बहुत ही अच्छे से फेंटना है एक ही डायरेक्शन में। लगभग पाँच मिनट लग जाते हैं इसे फेंटने में। इसी तरह से लगातार हम इसे फेंटते रहेंगे। हमें इसे इतना फेंटना है कि जो इसका टेक्सचर है वो बिल्कुल क्रीमी सा हो जाना चाहिए, बिल्कुल फ्लम्बी सा। इसी तरीके से हम इसे फेंटते जाएँगे लगातार। इसे बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना है दोस्तों। ये देखिए, अभी मैं आपको इसे पानी में डाल के दिखाती हूँ। तो मैं इसे डाल दूँगी पानी में। तो ये देखिए, ये तैर रहा है, बैठ नहीं रहा है, तैर रहा है, मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट है। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं फेंटना है। तो अब हम इसे रखेंगे साइड में और इसके लिए लेंगे एक थाली इस तरीके से और छन्नी। और अब हम इसमें छन्नी में मैदा को डालेंगे और बेसन दोनों को छान लेंगे अच्छी तरीके से। मैदा और बेसन को छानना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, छानने से ये हल्का हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने इसे छान लिया है, आप देख सकते हो। और अब हम इसे मिक्स कर देंगे, इसी में इसी में डाल देंगे मैदा और बेसन को। तो अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच बेकिंग पाउडर।
और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच मीठा सोडा और बिल्कुल थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे। नमक दोस्तों मीठे को बैलेंस करता है तो ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही डालना है। अब हम इसे मिक्स करते हुए इसका डो बना लेंगे। ध्यान रहे दोस्तों, हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, ना तो पानी डालना है और ना ही दूध डालना है। बस हमें इसे घी से ही अच्छी तरह से मिक्स करते हुए गूँथ लेना है। अगर आपको लगे कि ये सूखा है तो आप इसमें घी ऐड कर देना, लेकिन पानी या फिर दूध नहीं डालना। इसे इसी तरीके से मिलाते हुए हम इसे गूँथ लेंगे। थोड़ी देर इसी तरह से मिलाते हुए ये आराम से गूँथ लेंगे आप। इसी तरीके से मिलाते हुए इसे अच्छी तरह से गूँथ लेंगे। ध्यान रहे इसे बिल्कुल मसल मसल के हमें इसे नहीं गूँथना है। हम जिस तरह से मिला रहे हैं, इसी तरह से हमें इसे मिलाते हुए गूँथना है। इसे मसलना बिल्कुल भी नहीं है। इस तरीके से अगर आपको लगे कि ये सूखा है तो आप घी डाल देना, लेकिन पानी या फिर दूध नहीं डालना। तो ये देखिए, बिल्कुल बढ़िया से इसी तरह से हम मिलाते हुए इसे गूँथ लेंगे। इसका एक डो तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से हमें इसे गूँथ लेना है। अगर आपको बीच में ज़रूरत लगे तो आप घी ऐड कर देना। इस तरीके से हम इसे एक डो के जैसा बना लेंगे। ये देखिए इसी तरीके से। तो आप देख सकते हो मैंने इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे बिल्कुल मसल मसल के गूँथा नहीं है, बस इसी तरह से हाथों से मिलाते हुए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है इस तरीके से। तो अब हम इसे ढक के करीब दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। और इधर मैंने कढ़ाई रख दिया है गैस पे गरम होने के लिए। और हम कढ़ाई में डालेंगे नमक।
इस तरीके से नमक डाल देंगे, नीचे नमक डाल देंगे, इसे अच्छी तरह से फैला देंगे। और अब हम इसमें एक स्टैंड रखेंगे इस तरीके से। और अब हम इसे इस तरीके से थाली से ढक के करीब पाँच मिनट के लिए गर्म होने देंगे। और इधर मैंने इस तरह से प्लेट ले लिया है, इसी में हम रिफाइंड ऑयल लगा लेंगे। आप घी भी लगा सकते हो। इस तरीके से सारी प्लेट में हम तेल लगा लेंगे अच्छी तरीके से। और अब हम इसे रखेंगे साइड में और ये मैंने फ्रिज में से निकाल लिया है इस तरीके से। डो को थोड़ा सा मसलेंगे। इस तरीके से छोटा सा एक पेड़ा तोड़ेंगे इस तरीके से। और अब हम इसे गोल गोल पेड़े जैसा आकार देंगे। इस तरीके से करेंगे थोड़ा सा हाथों से और इसे गोल गोल करेंगे। इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहने चाहिए दोस्तों, ध्यान रहे आपको। इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो ये देखिए, इस तरीके से हम सारे नान खटाई को बना लेंगे। थोड़ा सा हाथों में लेंगे, इस तरीके से करेंगे। हाथों से थोड़ा सा बाइंड करते हुए हम इसे गोला कर लेंगे इस तरीके से। और ध्यान रहे इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। हम इसे एक साइज़ का बना लेंगे। इस तरीके से हाथों से थोड़ा बांधते हुए हम इसे बना लेंगे। अब हम इसे गोल गोल करेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से मैं एक बना के और दिखा देती हूँ आपको। ध्यान रहे दोस्तों, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहने चाहिए। तो इस तरीके से हम इसे गोल गोल कर देंगे। तो ये देखिए, ये इसे चिपटा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। तो इसी तरह से मैंने सारी नान खटाई को बना के तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो बिल्कुल गोल गोल से। और इधर हमारी कढ़ाई भी गर्म हो गई है, तो अब हम इसे खोलेंगे। ये काफ़ी गर्म है।
और अब हम इसी में प्लेट को रख देंगे, जिसमें मैंने नान खटाई बनाया है। इस तरीके से रख दिया है मैंने। और अब हम इसे कवर करके लगभग 20 से 25 मिनट के लिए बेक होने देंगे। इसे अच्छी तरह से ढक देंगे। तो 20 से 25 मिनट हो चुके हैं दोस्तों 25 मिनट हो चुके हैं, मैं इसे खोल के चेक करूँगी। तो ये देखिए, नान खटाई हमारी बहुत ही अच्छे से बेक हुई है, आप देख सकते हो, इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। ये दिखने में ही बहुत टेस्टी लग रहा है। बिल्कुल बेकरी स्टाइल नान खटाई बनकर हमारी तैयार हुई है, बहुत ही टेस्टी लग रही है देखने में। आप इसे एक बार बना के इस तरह से ज़रूर देखना, आपको यकीन नहीं होगा कि आपने इसे कढ़ाई में बनाया है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अब हम इसे कढ़ाई से बाहर निकालेंगे, ये काफ़ी गर्म है तो इस तरीके से हम इसे कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। तो आप देख सकते हो नान खटाई हमारी बहुत ही अच्छे से फूली है। अब हम इसे निकालेंगे। पहले इसमें कितनी जगह थी, अब बिल्कुल भी जगह नहीं है, बहुत ही अच्छे से फूली है हमारी नान खटाई। इस तरीके से हम इसे निकाल लेंगे। सारी नान खटाई को हम निकालेंगे। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं देखने में। तो अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल के रखेंगे। ये देखिए, ये पीछे से भी बहुत ही अच्छे से बेक हुई है और ऊपर से भी बहुत ही अच्छे से बेक हुई है। आप इसे कुकर में बनाइए, कढ़ाई में बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगेंगी दोस्तों और बिल्कुल भी कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। फटाफट से बन के तैयार हो जाती है नान खटाई, बहुत ही टेस्टी बनेगी। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। आप खुद यकीन नहीं कर पाओगे कि आपने इसे कढ़ाई में बनाया है इतना टेस्टी। तो इसी तरह से हम सारी नान खटाई को अलग प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट, मुँह में घुल जाने वाली नान खटाई बहुत ही टेस्टी लगेगी दोस्तों। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी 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 वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो ये देखिए, सारी नानखटाई हमारी बनके बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई है, बहुत ही अच्छे से बेक हुई है, बिल्कुल नीचे तक। ये देखिए, मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये बहुत ही अच्छे से फूली हुई, आप देख सकते हो, और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।